हेलो गाइस, मैं हूँ प्रीति और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel IQ students point. And जब twenty first of May twenty twenty one को गाइडलाइंस पब्लिश की गई थी open book examination June 2021 से रिलेटेड, तब आपको आपके एग्जामिनेशन से रिलेटेड प्रॉपर गाइडलाइन एक्सप्लेन कर दिया गया था कि कैसे क्या आपको आंसर शीट डाउनलोड करना होगा, कैसे अपलोड करना होगा, कितनी टाइमिंग मिलेगी, फ्रंट शीट कैसे बनाना है, ये सभी चीज़ें आपको ऑलरेडी लास्ट नोटिस में एक्सप्लेन कर दिया गया था डी की तरफ से, है ना। चाहे वो SOL के हों, NCWEB के हों या रेगुलर के स्टूडेंट्स हों, सबके लिए नोटिस सेम आई थी, उसमें सब कुछ बता दिया गया था। तो उस पर मैंने ऑलरेडी एक सेपरेट वीडियो बना रखी है, अगर आपने गाइडलाइंस की वीडियो अभी तक नहीं देखी तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, तो पहले आप जाके वो वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। अब जो है उस गाइडलाइन में कुछ चेंजेस की गई है। फर्स्ट ऑफ जून 2021 को ये नोटिस पब्लिश किया गया है और इसमें कुछ चेंजेस हैं, ठीक है। अब देखते हैं कि क्या चेंजेस बताया जा रहा है इसमें। तो इसके लिए सबसे पहले आप ये नोटिस देखो, ये नोटिस जो है वो twenty first of May twenty twenty one को पब्लिश किया गया था आपकी गाइडलाइंस में। तो देखिए इसमें जो नाइन्थ पॉइंट है हमारा, इसमें बताया जा रहा था कि जो टोटल फोर आवर्स है वो आपको दिए जाएंगे एग्जामिनेशन के लिए, जिसमें कि तीन घंटा जो रहेगा वो आपको आंसर के लिए रहेगा और एक्स्ट्रा जो वन आवर दिया जा रहा है वो रहेगा question paper downloading, answer sheet scanning and all के लिए आपको एक्स्ट्रा वन आवर दिए जाएंगे। तो टोटल कितने आवर्स हो गए? टोटल फोर आवर्स आपको दिए गए हैं आंसर शीट के लिए, ठीक है। इसमें आपको कोई भी डॉक्यूमेंट्री प्रूफ लगाने की ज़रूरत नहीं थी according to the last notice, है ना। यहाँ इंपॉर्टेंट में बताया क्या जा रहा है कि टोटल पाँच घंटे जो होंगे, अगर आप एक्स्ट्रा वन आवर को यूज़ कर लेते हो तो उस वन आवर के लिए, मतलब चार, मान लो आपका जो एग्ज़ाम है वो सात बजे से स्टार्ट है, तो चार घंटे तो आपको प्रॉपर मिलेंगे आंसर शीट के लिए और क्वेश्चन पेपर डाउनलोडिंग अपलोडिंग के लिए, मतलब सात से आठ, नौ, दस, ग्यारह, ग्यारह बजे तक का आपको प्रॉपर टाइम मिल रहा है। लेकिन अगर आप एक्स्ट्रा वन आवर भी ले लेते हो, उस केस में क्या रहेगा कि आपको क्या करना होगा, डॉक्यूमेंट्री प्रूफ दिखाना होगा कि नेटवर्क इशू था या क्या था। मतलब अगर आप बारह बजे तक आंसर अपलोड करते हो तो क्यों आपने बारह बजे तक आंसर क्यों अपलोड किया है, क्या रीज़न था, क्या सर्वर क्रैश हो गया था, सर्वर में कोई प्रॉब्लम आ रही थी, आपका नेटवर्क इशू था, जो भी आपका प्रॉब्लम हो वो उसका प्रॉपर स्पेसिफिक प्रूफ आपको लगा के फिर आपको अपना जो आंसर शीट है वो मेल करना होगा, ठीक है। मेल आईडी, जो नोडल ऑफिसर्स की मेल आईडी है वो ऑलरेडी पब्लिश की गई थी, तो उसका लिंक मैंने आपको ऑलरेडी लास्ट वीडियो में दे दिया था, है ना। तो ये थी लास्ट नोटिस। अब अगर हम बात करें कि अब इसमें क्या चेंजेस किए गए हैं तो वो देख लीजिए आप।
तो पहले तो आपको लास्ट नोटिस समझ में आ गया। लास्ट नोटिस का क्या मतलब था कि अगर आप चार घंटे में अपने आंसर शीट को अपलोड नहीं कर पाते हो तो एक्स्ट्रा आधा घंटा आपको और दिया जा रहा था। अगर नेटवर्क प्रॉब्लम कुछ आती है या इस तरह से कोई प्रॉब्लम हो रही है, सर्वर प्रॉब्लम हो रहा है, तो आप डॉक्यूमेंट्री प्रूफ के साथ अपना जो आंसर शीट था वो एक्स्ट्रा आधे घंटे के अंदर मेल कर सकते थे नोडल ऑफिसर्स को, है ना। बट अब जो न्यू नोटिस है इसमें बहुत सिंपल लैंग्वेज में बताती हूँ। इस नोटिस के कहने का मतलब है कि जो आपको एक्स्ट्रा चार घंटे दिए जा रहे थे उसके अलावा अब आपको एक घंटा और एक्स्ट्रा दिया जा रहा है, मतलब एक्स्ट्रा फिफ्थ आवर आपको दिया जा रहा है, जिसमें कि आप अपने आंसर शीट को पोर्टल पे ही अपलोड कर सकते हो विद डॉक्यूमेंट्री प्रूफ। और फिर भी अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो एक्स्ट्रा थर्टी मिनट का यूज़ करके आप लोग जो अपने आंसर शीट को नोडल ऑफिसर्स को मेल करोगे विद डॉक्यूमेंट्री प्रूफ कि आपका नेटवर्क इशू था या सर्वर प्रॉब्लम था, सर्वर क्रैश हो गया था, जो भी रीज़न था। क्लियर है? ये चीज़ आपको समझ में आ गई। बट कोशिश करना आप लोग कि ये जो एक्स्ट्रा आपका डॉक्यूमेंट्री प्रूफ वाला आ रहा है ये इसको यूज़ ना करो, अपने चार घंटे के अंदर ही अपने आंसर शीट को प्रॉपरली अपलोड करो, क्योंकि ये जो डॉक्यूमेंट्री प्रूफ वाला है ये इतनी जल्दी इसका रिज़ल्ट आने वाला नहीं है और इसमें बहुत प्रॉब्लम आएंगी जब रिज़ल्ट होगा तो, ठीक है, क्योंकि क्या वैलिड है डॉक्यूमेंट प्रूफ में, क्या वैलिड नहीं है, अभी इससे रिलेटेड कोई गाइडलाइन नहीं आई है, है ना। तो ट्राई करना कि इसको यूज़ ना करना पड़े आप लोगों को। बाकी रही बात आंसर्स की, तो गाइज़ हमारे चैनल पे ऑलरेडी आपको आंसर्स प्रोवाइड करवाए जाएंगे ड्यूरिंग द एग्जामिनेशन। आंसर्स के लिए नीचे आपको एक लिंक दिया जा रहा है टेलीग्राम चैनल का और एक व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक भी है, तो इस लिंक पे आप लोग क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। आंसर्स वगैरह का कैसे क्या प्रोसेस रहेगा इस लिंक के थ्रू आप ज्वाइन करो, वहाँ पे आपको समझा दिया जाएगा, ठीक है। तो आज की वीडियो में फ़िलहाल बस इतना ही। Thanks for the watching this and best of luck all guys.